चल मेरे घोड़े टिक टिक टिक, चल मेरे घोड़े टिक टिक टिक।
honey irani को आज की जनरेशन एक स्क्रीन राइटर के तौर पर पहचानती है। कुछ लोग फरहान अख्तर, जोया अख्तर की माँ और जावेद अख्तर की पहली पत्नी के तौर पर जानते हैं। मगर honey irani का इंट्रोडक्शन इससे कहीं ज़्यादा है। एक टैलेंटेड राइटर और फिफ्टी सिक्सटीज़ की मशहूर child artist तो वो रही ही, इन सबसे बढ़कर वो एक ऐसी इंसान हैं जिन्होंने ताउम्र संघर्ष किया, लेकिन कभी अपने चेहरे पर एक शिकन नहीं आने दी, ना ही लोगों के सामने अपनी ज़िंदगी का तमाशा बनाया। जो जैसे आया उसे वैसे ही एक्सेप्ट करके आगे बढ़ती रही। 25 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को जन्मी honey irani भी अपनी बड़ी बहन डेजी ईरानी की तरह लगभग ढाई तीन साल की उम्र से ही फिल्मों में काम करने लगी थीं। irani sisters के नाम से मशहूर ये दोनों बहनें अपने वक्त की सबसे ज़्यादा पॉपुलर child artist थी। honey irani की मासूमियत उनकी सबसे बड़ी पूंजी थी जिसने सभी का दिल जीता।
nani teri morni ko mor le gaye जो।
जब वो ढाई साल की थीं तब फिल्म निर्देशक सत्येन बोस ने उन्हें देखा और उनकी मां से इजाज़त लेकर उन्हें अपनी फिल्म एक गांव की कहानी में कास्ट किया। उस समय honey किंडरगार्टन में थी। इस फिल्म के बाद संतान, कैदी नंबर 911, मासूम, प्यार की प्यास, पूर्णिमा जैसी कई फिल्में आईं। इनमें से बहुत सी फिल्मों में मीना कुमारी ने honey की मां का किरदार निभाया। honey irani के मुताबिक मीना कुमारी ने सचमुच उन्हें मां का प्यार दिया। वो नन्ही सी honey को अपने घर ले जाती, नहला धुला कर प्यार से सुलाती और अपने हाथों से खाना खिलाती। मीना कुमारी खुद बचपन से फिल्मों में काम करती रही थीं और वो उन बच्चों का दर्द बहुत अच्छी तरह समझती थीं जिन्हें उनके माँ-बाप एटीएम मशीन बनाने के लिए film industry की भट्टी में झोंक देते थे। शायद इसीलिए उन्हें बच्चों से बहुत लगाव था। honey irani को प्यार की प्यास फिल्म के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया। ये फिल्म एक ऐसी अनाथ लड़की की कहानी है जिसे एक पति-पत्नी गोद ले लेते हैं, लेकिन जब उनकी अपनी औलाद होती है तो वो सारा ध्यान उसी पर देने लगते हैं और वो बच्ची खुद को बेसहारा महसूस करने लगती है। उस बच्ची के दर्द को honey irani ने बखूबी पर्दे पर उतारा। उस समय उनकी उम्र करीब चार या पाँच साल की रही होगी।
पापा मेरा घर किसने तोड़ दिया? पापा मेरा घर किसने तोड़ दिया?
कहते हैं फिल्म के निर्देशक महेश कौल छोटी सी honey को अपने घर ले गए थे ताकि वो शूटिंग के समय कंफर्टेबल फील कर सके। फिल्म ज़मीन के तारे में honey irani अपनी बड़ी बहन डेजी ईरानी के साथ नजर आई।
तू मुझे छोड़ के क्यों चली गई माँ? इस दुनिया में मेरा कोई नहीं।
दोनों ही लड़कों की भूमिका में थी। दोनों बहनों ने ज़्यादातर फिल्मों में लड़कों की ही भूमिका निभाई। कामयाबी की बुलंदी पर दोनों पहुंची, मगर honey हमेशा डेजी की पॉपुलर इमेज की छाया ही बनी रही।
उम्र बढ़ने के साथ साथ honey irani कटी पतंग, अमर प्रेम, सीता और गीता जैसी फिल्मों में साइड रोल्स में दिखी। जिस समय सीता और गीता बन रही थी उनकी उम्र सिर्फ 16 साल की थी। सीता और गीता की कहानी सलीम खान और जावेद अख्तर की जोड़ी ने लिखी थी, जो उस वक्त तक Hindi फिल्मों में बतौर लेखक अपने कदम जमाने की कोशिश कर रहे थे। उसी फिल्म की शूटिंग के वक्त की बात है जब सब ताश खेल रहे थे, जावेद अख्तर हार रहे थे, तब honey irani ने कहा कि चलो अब की बार तुम्हारे लिए पत्ता मैं निकालूंगी। जावेद अख्तर ने मजाक मजाक में बोला कि अगर अच्छा पत्ता आया तो मैं तुमसे शादी कर लूँगा, और वाकई बढ़िया पत्ता निकला। तब जावेद अख्तर ने हंसते हुए कहा कि चलो अब शादी कर लेते हैं, और इस तरह मजाक में शादी की बात निकली। फिर उनके दोस्त होने के नाते सलीम खान जावेद अख्तर का रिश्ता लेकर honey की माँ के पास गए और कुछ वैसे ही रिश्ते की बात की जिस तरह शोले में अमिताभ बच्चन ने मौसी से की थी।
एक बार शराब पी ली ना, फिर अच्छे बुरे का कहाँ होश रहता है।
honey irani की माँ ने ये सारी बात सुनकर कहा, कर लेने दो शादी, सबक सीखकर वापस आ जाएगी। और फिर 1972 में जावेद अख्तर और honey irani की शादी हो गई। उस समय तक जावेद अख्तर एक स्ट्रगलिंग राइटर थे और उनके पास रहने का कोई ठिकाना भी नहीं था। तब उन दोनों को अपने घर में पनाह दी honey की सबसे बड़ी बहन मेनका और उनके फिल्म मेकर पति कामरान खान ने। फराह खान और साजिद खान उन्हीं के बच्चे हैं। उनके घर के स्टोर रूम में वो दोनों करीब एक साल रहे। इसी बीच जंजीर रिलीज़ हुई और जावेद अख्तर की किस्मत रातों रात बदल गई। इधर जावेद अख्तर तरक्की की सीढ़ियां चढ़ रहे थे, उधर honey दो बच्चों फरहान और जोया की मां बन गई। लेकिन इसी दौरान जावेद अख्तर की ज़िंदगी में शबाना आज़मी की आमद हुई। दोनों एक दूसरे की तरफ खिंचते चले गए और फिर honey और जावेद अख्तर की छः साल की शादी अलगाव में बदल गई। उन्नीस सौ चौरासी में बाकायदा तलाक के बाद जावेद अख्तर ने शबाना आज़मी से शादी कर ली। अक्सर जब ऐसा होता है तो उसका सबसे ज़्यादा बुरा असर बच्चों पर पड़ता है, मगर honey irani की समझदारी के कारण बच्चों के संबंध अपने पिता और उनकी दूसरी माँ से भी सहज रहे। जावेद अख्तर हर महीने बच्चों की परवरिश के लिए कुछ रकम देते थे, मगर वो काफ़ी नहीं थी, इसीलिए honey irani ने साड़ियों पर एम्ब्रॉयडरी करके फिल्म स्टार्स को बेचना शुरू किया। बड़ी-बड़ी हीरोइंस उनकी बनाई हुई साड़ियाँ खरीदती थीं। honey irani को शॉर्ट स्टोरीज़ लिखने का शौक़ था, लेकिन उन्होंने कभी अपनी कहानी किसी को सुनाई नहीं थी। एक दिन यश चोपड़ा की पत्नी पामेला चोपड़ा के सामने उन्होंने अपनी एक कहानी पढ़ी जो किसी टीवी सीरीज़ के लिए चाहिए थी। मगर जब यश चोपड़ा ने वो कहानी सुनी तो उन्हें इतनी पसंद आई कि बाद में उन्होंने उस पर एक फिल्म बनाई, आईना। इसी बीच यश चोपड़ा के कहने पर उन्होंने लम्हे लिखी। फिर परंपरा, डर जैसी फिल्मों के साथ ये सिलसिला आगे बढ़ता गया। उन्होंने कई फिल्मों के स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स भी लिखे। honey irani को लम्हे और क्या कहना के लिए बेस्ट स्टोरी का और कहो ना प्यार है के लिए फिल्म फेयर का बेस्ट स्क्रीन प्ले अवार्ड दिया गया। फिर अरमान फिल्म से डायरेक्शन में कदम रखकर उन्होंने अपना एक और सपना पूरा कर लिया।
कुछ लोग टैलेंटेड होने के बावजूद हमेशा दूसरों के साए में छिपे रह जाते हैं। honey irani के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। पहले बड़ी बहन, फिर पति और बच्चों की शोहरत के बीच honey irani का नाम आम दर्शकों के लिए थोड़ा अनजाना ही रह गया, लेकिन उनका काम उनकी पहचान है और उसे किसी भी तरह से नकारा नहीं जा सकता।